हेलो दोस्तों, मैं हूँ Marut Tiwari और UnMatchable पर आपका UnMatchable स्वागत है। GATE 2023 का result जब से डिक्लेयर हुआ है तब से एक कांस्टेंट क्वेरी जो मेरे सामने है वो ये कि सर मेरे मार्क्स इतने भी अच्छे नहीं है कि मैं आईआईटीज या पीएसयूज के बारे में सोच सकूँ, और इतने भी बुरे नहीं है कि मैं ये मान लूँ कि गेट मेरे लिए बना नहीं है। और यहाँ पर एक बड़ा डायलेमा क्रिएट होता है कि सर मैं करूँ तो क्या करूँ, 40, 45, 50 मार्क्स तक पहुँचने के बाद क्या मैं इस जर्नी को गिव अप कर दूँ और मैं एडमिशन ले लूँ इन्हीं मार्क्स पे जहाँ भी एडमिशन मिले, किसी एवरेज एनआईटी में या फिर किसी नए आईआईटी में या मे बी किसी अच्छे एनआईटी में ब्रांच से कॉम्प्रोमाइज करूँ। 40 से 50 मार्क्स के बीच अगर आप हैं या 40 से 55 मार्क्स के बीच अगर आप हैं तो इन 15 मार्क्स की रेंज में आप इधर के भी नहीं है और उधर के भी नहीं है। ना तो आप गिव अप कर पा रहे हैं, आपको लगता है कि यार हम यहाँ तक पहुँच पाए हैं, कुछ कमियाँ रह गई, कुछ चीजें रह गई जिनको हमने इंप्रूव किया होता तो शायद एक 5-10 मार्क्स और खींचे जा सकते थे, और इस बार 60 के ऊपर एक रिस्पेक्टेबल रैंक मिली है और ये ट्रेंड आगे कंटिन्यू रहेगा। बाय द वे ये ट्रेंड कंटिन्यू इसलिए रहेगा क्योंकि बहुत सारे Mechanical इंजीनियर्स अब रिपीटर्स नहीं बन रहे हैं, बहुत सारे Mechanical इंजीनियर्स इतनी सारी जॉब्स क्रिएट हो चुकी हैं कि वो कंज्यूम होते जा रहे हैं लगातार। जैसे कितनों को तो एनटीपीसी ने लिया है इसी साल, और अभी ये ट्रेंड कंटिन्यू रहेगा क्योंकि ओल्ड आईआईटीज में और आईआईएससी बैंगलोर में भी सीट्स ठीक-ठाक हैं कोर ब्रांचेस में। Coming back to the point, point ये है कि 40 से 55 मार्क्स के बीच में अगर आप हैं तो आपको करना क्या चाहिए एग्जैक्टली। मैं तो इवन थोड़ा सा यहाँ पर you know conservative नहीं रहूँगा, मैं 40 से 60 तक की रेंज लेकर चलता हूँ कि अगर आप 40 से 60 की रेंज में भी हैं तब भी आपको जो मैं अभी बताने वाला हूँ आपको वही करना चाहिए। आंसर एकदम डेफिनेट नहीं है, थोड़ा सब्जेक्टिव है, कुछ कंडीशंस हैं। पहली कंडीशन ये है कि आप, पहली चीज आपको ये देखनी होगी कि आप पास आउट कब हैं। अगर आप 2021 या उसके बाद के पास आउट हैं, यानी कि पिछले साल या इस साल पास आउट हैं, और पहली कंडीशन ये सेटिस्फाई होनी चाहिए अगर आप पिछले साल या इस साल पास आउट हैं। दूसरी कंडीशन, आपके घर से ऐसा कुछ बहुत बड़ा फाइनेंशियल प्रेशर नहीं है। तो अगर ये दोनों कंडीशंस सेटिस्फाई होती हैं कि आप पिछले साल या इस साल के पास आउट हैं, दूसरा आपके घर से ऐसी कुछ बहुत बड़ी फाइनेंशियल प्रेशर नहीं है, थोड़ा बहुत, थोड़ा बहुत हो सकता है लेकिन वो थोड़ा बहुत मतलब मैनेज किया जा सके अगर तो ठीक है। तो अगर ऐसा कुछ फाइनेंशियल प्रेशर नहीं है बहुत बड़ा तो मेरे प्यारे दोस्तों, आप कुछ नहीं लूज करने वाले हैं। अगर आप अपनी इस जर्नी को छह सात महीने कंटिन्यू करके वहाँ तक पहुंचाएँगे जहाँ तक पहुँचाने के लिए आपने इस जर्नी को शुरू किया था। अगर आप सातवीं फ्लोर पर पहुँचना चाह रहे थे और आप पांचवीं फ्लोर तक पहुँच चुके हो तो एक दो फ्लोर के लिए जो आखिरी धक्का है, ये आखिरी धक्का दो। ये आखिरी धक्का देना ज़रूरी है क्योंकि अभी तक आपने जो किया है वो एक चुनौतीपूर्ण जर्नी थी। बिलीव मी, लोगों को ऐसा लगता है कि टॉप लेवल पर जाकर कंपटीशन बीट कर पाना आसान नहीं है, प्री लेवल पर या बिगिनर्स के लेवल पर आसान है। सच्चाई उल्टी है इससे। सच्चाई ये है कि बिगिनर्स लेवल पर जो चैलेंजेस हैं उनको आपने ओवरकम किया, आपने सिलेबस कंप्लीट किया पूरा अच्छे से, आपने एक राउंड प्रैक्टिस की है अच्छे से। तो अगर आपने सिलेबस कंप्लीट किया है अच्छे से, आपने एक राउंड प्रैक्टिस की है अच्छे से, ये सारी चीजें अगर आपने सही से कंप्लीट कर ली हैं तो एक आखिरी धक्का और दो, लगा दो अपनी सारी की सारी ताकत, लगा दो अपनी सारी की सारी एनर्जी, पुट कर दो अपने सारे के सारे एफर्ट्स। अगले पाँच छह सात महीने में कसम खा लो कि आप इस 50 को 70 75 तक लेकर जाने वाले हो। एक गुड न्यूज ये है कि जितने भी रैंकर्स हैं वो बहुत तेजी से Mechanical में कंज्यूम होते जा रहे हैं, तो रैंकर्स रिपीट नहीं हो रहे हैं, रैंकर्स रिपीट नहीं कर रहे हैं। दो साल पहले ये सिचुएशन नहीं थी, 70-80 मार्क्स पाने वाले को भी Mechanical में जॉब के लिए फाइट मारनी पड़ रही थी। अभी 65 के भी जो ऊपर है उसके पास ऑप्शंस हैं कि सर मैं यहाँ जाऊँ या यहाँ जाऊँ। वो सिचुएशन आपको क्रिएट करनी है छह सात महीने के अंदर अंदर कि सर मैं ऑप्शंस को लेकर चूजी बनूं, इसके बजाय मुझे वो कंडीशन चाहिए जब ऑप्शंस मुझे चूज करें, जब मैं कह सकूँ कि अच्छा अब मैं पीएसयूज में भी जाने के लिए एलिजिबल हूँ, अब मैं आईआईटीज में भी जाने के लिए एलिजिबल हूँ, अब मैं आईएससी में भी जाने के लिए एलिजिबल हूँ, अब मैं निटी मुंबई में भी जाने के लिए एलिजिबल हूँ, अब मैं डिसाइड करूँगा कि मैं कहाँ जाऊँगा। और बिलीव मी, अगर आप 40 प्लस पहुँच पाए हैं GATE में तो ये बहुत कम लोग कर पाते हैं। यकीन करो मेरा, पाँच से दस हजार टॉप क्रीम में पहुँच चुके हैं आप, और अगर आप 40, 40 प्लस या 45 प्लस पहुँच पाए हैं तो आप में वो जज्बा है कि आप उसे 75 में कन्वर्ट कर सकते हैं। Give yourself six seven more months, छह सात महीने खुद को दो और आखिरी के बचे हुए इन चंद कदमों को कंप्लीट करो। जो शुरू किया था खत्म भी आप ही उसे करेंगे। लेकिन जिनका 2021 के पहले का पास आउट है, मैं उनसे ये विनम्र आग्रह करना चाहूँगा कि अपनी रिस्क और अपने रिवार्ड्स को ठीक से देख लें कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि आप दो साल आपने सब कुछ किया, जो, जो 2020 के पास आउट है, अब ये उनसे मैं बात कर रहा हूँ, कहीं ऐसा तो नहीं है कि आपने सब कुछ किया, लेकिन शायद अब अब समय आ गया है कि आप एक्सेप्ट करें, ग्रेसफुली एक्सेप्ट करें कि हाँ अब समय आ गया है, अब मैं कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ एक जगह पैर जमा लूँगा, एमटेक शुरू कर दूँगा, एमटेक के साथ पैरेलल में मैं अपॉर्चुनिटीज देखूँगा, क्योंकि दो साल वैसे भी मैं प्रिपरेशन कर चुका हूँ तो मुझे बहुत ज्यादा फुल फ्लेज बारह चौदह घंटे, पंद्रह घंटे, अट्ठारह घंटे प्रिपरेशन करने की जरूरत नहीं है। तो मैं कहीं एक जगह पैर जमा लूँगा ताकि मेरा साल कहीं एक जगह ऑफिशियली रजिस्टर होता रहे, और उसके बाद मैं पैरेलल में एक दो घंटे, एक दो घंटे अपनी प्रिपरेशन को देता रहूँगा। या फिर मैं शायद गेट छोड़ के, क्योंकि अब तो एमटेक कर ही रहा हूँ मैं, तो गेट छोड़ के मैं इंजीनियरिंग सर्विसेज एग्जाम्स पे थोड़ा सा ध्यान दूँगा, या फिर मैं जो भी गोल्स हैं, या फिर मैं जिस एनआईटी में जाऊँगा वहाँ के प्लेसमेंट्स के बारे में सोचूँगा। बट जो भी 2021 के बाद के पास आउट हैं और घर से बहुत फाइनेंशियल प्रेशर नहीं है, give yourself one last chance. छह सात महीने अपनी जिंदगी के जो you know कसम खाकर चलना नहीं होता है, वो कसम खाकर आप चल पड़ो, निकल पड़ो कि नहीं अब ये आखिरी, वो कहते हैं ना final nail in the coffin. So ये जो असफलता की कॉफिन है, इसमें आखिरी कील ठोकने का वक्त आ चुका है। ठोकिए आखिरी कील और एमर्ज एज अ विनर। हार कर युद्ध खत्म करने वाले को कभी फाइटर नहीं कहते। लोग आपको कहेंगे कि ड्रॉप हो गया एक साल का, डेढ़ साल का, लोग क्या कहेंगे, प्रोफाइल क्या बनेगी, ऐसा वैसा। मैं आपको बहुत खुले शब्दों में बताना चाहता हूँ, ये सब कुछ नहीं मैटर करता। जिस दिन आपकी रैंक आ जाएगी उस दिन आप पीएसयूज में होंगे, उस दिन आप इसको इन्वेस्टमेंट के तौर पर मानकर चलेंगे कि हाँ एक साल मैंने इन्वेस्ट किया था, एक डेढ़ साल आपने इन्वेस्ट किया था। जिस दिन आपकी बेहतरीन रैंक आ जाएगी और आप किसी ओल्ड आईआईटी के किसी कोर ब्रांच में अपने एमटेक को, आप एमटेक के ड्रीम को साकार कर रहे होंगे, उस दिन आप इसे एक इन्वेस्टमेंट मानेंगे। भाई आप सोचो, एक पीएसयूज में जाने वाला इंसान जिंदगी भर के लिए अपने एक स्टेबिलिटी, सिक्योरिटी और लाइफ की परमानेंसी को सिक्योर करता है। उसने इन्वेस्ट क्या किया? उसने कुछ तो इन्वेस्ट किया ना, और वो इन्वेस्टमेंट यही है। जो लोग कहते हैं कि गैप हो जाएगा, ड्रॉप हो जाएगा, वो सब कुछ मैटर नहीं करता है end of the day. Believe me, मैंने ऐसे बहुत सारे लर्नर्स को देखा है जिन्होंने दो दो तीन तीन साल का ड्रॉप लिया है, दो दो तीन तीन साल का गैप लिया है, और उसके बाद भी जब वो you know threshold को क्रॉस करके निकले तो उन्होंने कभी रुकने का नाम नहीं लिया। मेरे साथ आईआईटी खड़गपुर में एमटेक में बहुत सारे ऐसे एस्पायरेंट्स रहे हैं जिन्होंने जो एमटेक करने आए थे, दो तीन साल का गैप हो चुका था बीटेक के बाद, लेकिन जब प्लेसमेंट्स हुए तो प्लेस होने वाले लोगों में सबसे पहले उनका लिस्ट में नाम था। हाँ, मैं कोई ऐसा नहीं कि आपको मोटिवेट करने के लिए कह रहा हूं, ये सच है, ये आंखों देखी है, और इसलिए गैप वैप ड्रॉप ऑफ मैटर नहीं करता। जिस दिन आप अपनी थ्रेशोल्ड पर पहुंच जाएंगे उस दिन आप छप्पर फाड़ कर निकलेंगे। सो आगे बढ़िए और, और जो शुरू किया था उसे फिनिश कीजिए, मचाना जारी रहे।